जब हम एक नया YouTube चैनल बनाने के लिए एक नया email ID को बनाने जाते हैं तो आप दोस्त हमें दो options देखने के लिए मिलते हैं पहला है for myself, पर जो दूसरा है to manage my business तो आखिरकार दोस्ते दोनों में समय किसे select करना चाहिए चलिए इस वीडियो में दोस्त हम आपको अज बताते हैं तो देखे दोस्त अगर आप एक YouTube चैनल के लिए email ID बना रहे हैं तब दोस्त आपको second वाले को बिल्कुल ही select नहीं करना है जो to manage my business है उसे दोस्त आपको बिल्कुल ही select नहीं करना है को बिजनस वाले के लिए है और अगर आप उसे गलती से select कर लेते हैं दोस्त चैनल लेने सब बन जाएगा कोई दिक्कत नहीं होगा लेकिन तो जब चैनल monetize के लिए आप YouTube बार चैनल बेज़ेंगे तब दोस्त आप ठोड़ा सा लोचा हो जाएगा आपके चैनल monetize नहीं होगा उसके लिए दोस्त आपको register फश्टर वाला option हो जाता है और बहुत सारा दिक्कत होता है ते दोस्त आप नहीं करेंगे अगर आप YouTube चैनल के लिए मिला आड़ी बना रहे है तो दोस्त आप फश्ट वाले को ही सेलेक्ट करेंगे जो for myself पे उससे ही सेलेक्ट करेंगे तो जनकारी अगर अच्छी लगे हो दोस्त इसे तरह के जनकारी आए पाने के लिए वीडियो को